गीता कॉलोनी थाने की टीम ने एक जुवेनाइल के साथ एक ऑटो लिफ्टर को गिरफ्तार किया है। डीसीपी आर सत्यसुंदरम ने वीरवार की दोपहर मीडिया को बताया कि गीता कॉलोनी थाने की टीम ने एक ऑटो लिफ्टर गैंग का भांडाफोड़ किया है। तीन चोरी की स्कूटी बरामद की है। पुलिस ने आसिफ उर्फ आशु पुत्र जमशाद अली निवासी गली नंबर एक आराम पार्क गीता कॉलोनी, जिसकी उम्र 22 वर्ष है, उसको गिरफ्तार किया है। इसके साथ एक जुवेनाइल को भी गिरफ्तार किया है। बुधवार की रात गीता कॉलोनी थाने की टीम, जिसमें कांस्टेबल रिंकू और कांस्टेबल प्रवीण गश्त कर रहे थे, गश्त के दौरान उन्होंने scooty number D L three S C K zero दो सौ पंद्रह पर दो लड़कों को सवार देखा और उन्होंने वाहन को रोकने के लिए कहा। स्कूटी सवारों ने भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने पीछा किया कुछ देर तक और पकड़ लिया। पुलिस ने स्कूटी के डॉक्यूमेंट्स मांगे, मगर कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखा सके। जिसके बाद स्कूटी का नंबर ट्रैक किया तो पता चला कि वो स्कूटी एक चोरी की है, जिसके बाद दोनों को थाना गीता कॉलोनी में गिरफ्तार करके लाया गया, जिसमें से एक जुवेनाइल था। मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए गांधीनगर सब डिवीजन के एसीपी चंद्र प्रकाश मीना के निर्देश पर गीता कॉलोनी थाने के एसएचओ संजय भट्ट की देखरेख में हेड कांस्टेबल विकास पवार और कांस्टेबल रिंकू और कांस्टेबल परवीन ने आरोपी आसिफ से लगातार पूछताछ की और उसने खुलासा किया कि वह मस्ती के लिए स्कूटी को चुराते थे और यूज करने के बाद वाहन को कहीं स्थान पर छोड़ देते थे। उसने खुलासा किया कि बुधवार रात करीब साढ़े नौ बजे जगतपुरी इलाके से एक स्कूटी चुराई थी और वह लोग भोजन के लिए जामा मस्जिद गए थे, जहां स्कूटी का पेट्रोल खत्म हो गया और कहीं दूसरी जगह छिपा दी। इसके बाद उन्होंने न्यू लाहौर शास्त्री नगर थाना गीता कॉलोनी अंतर्गत एक और स्कूटी चुराई, जिसके बाद पुलिस ने उस स्कूटी के साथ गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ में आरोपी ने खुलासा किया कि उसने पहले पांडव नगर थाना अंतर्गत एक स्कूटी चुराई थी। उस स्कूटी को पुलिस ने आरोपी आसिफ के कहने पर मेहंदी पार्क गीता कॉलोनी के पास से स्कूटी बरामद कर ली, जिसके बाद पीएच जगतपुरी के तहत एक जो स्कूटी चोरी की थी उसको भी बरामद किया। पुलिस ने टोटल तीन स्कूटी इनके पास से बरामद की है। पुलिस अब इनसे कर रही है पूछताछ।